नमस्कार, ये AKASHVANI है। अभी आप तातु याजो से समाचार सुनेंगे। पहले मुख्य समाचार। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने दुनिया के सबसे का, बड़े कारोबार केंद्र सूरत डायमंड बोर्स और सूरत हवाई अड्डे के नए एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री ने संसद की सुरक्षा में सेंध के मुद्दे को राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला बताते हुए सभी राजनीतिक दलों से इस पर राजनीति न करने का आग्रह किया। श्रीनगर के बेमीना क्षेत्र में पिछले सप्ताह पुलिस पर हुए हमले से जुड़े तीन हाइब्रिड आतंकवादी जम्मू कश्मीर में गिरफ्तार। केंद्र ने केरल में देश में पहले कोविड 19 के नए सब वेरिएंट जेएन वन की पुष्टि की। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा है कि भारत आज दुनिया भर में हो रही चर्चाओं के केंद्र में है और मेड इन इंडिया एक प्रभावी ब्रांड बन गया है। आज गुजरात के सूरत के महत्वाकांक्षी हीरा सराफा बाजार डायमंड बोर्स का उद्घाटन करते हुए उन्होंने हीरा उद्योगपतियों से अपील की कि वे अनुकूल माहौल का अधिकतम लाभ लेकर भारतीय रत्न और आभूषण क्षेत्र को विकास की नई ऊंचाइयों पर ले जाएं। प्रधानमंत्री ने कहा कि डायमंड बोर्स परियोजना भारत शक्ति और संकल्प का प्रतीक है। श्री मोदी ने कहा कि भारत हीरे को तराशने और इसका निर्यात करने वाला एक प्रमुख देश है, लेकिन रत्न और आभूषण के वैश्विक निर्यात में भारत की हिस्सेदारी अब भी कम है। उन्होंने कहा कि सूरत हवाई अड्डे पर नवनिर्मित टर्मिनल से इसका दर्जा अंतर्राष्ट्रीय हवाई अड्डे का हो गया है तथा इससे सूरत के हीरा और कपड़ा उद्योग को काफी फायदा होगा। प्रधानमंत्री ने हीरा सराफा बाजार परियोजना को मोदी गारंटी का एक उदाहरण बताया और कहा कि इससे सूरत 150 देशों से जुड़ जाएगा। श्री मोदी ने कहा कि केंद्र सरकार बुनियादी ढांचे के और अधिक विकास के प्रति संकल्पित है। इस अवसर पर गुजरात के मुख्यमंत्री भूपेंद्र पटेल ने कहा कि हीरा सराफा बाजार परियोजना और नवनिर्मित सूरत हवाई अड्डा टर्मिनल से सूरत के उद्योगपतियों और निर्यातकों को लाभ होगा। डायमंड बोर्स अत्याधुनिक सुविधाओं वाला दुनिया का सबसे बड़ा कॉरपोरेट ऑफिस परिसर होगा। इससे पहले प्रधानमंत्री ने सूरत हवाई अड्डे पर नई एकीकृत टर्मिनल भवन का उद्घाटन किया। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी आज शाम वाराणसी में नमो घाट पर काशी तमिल संगम के दूसरे चरण का शुभारंभ भी करेंगे। श्री मोदी आज से अपने संसदीय क्षेत्र वाराणसी के दो दिन के दौरे पर रहेंगे। प्रधानमंत्री बीस हजार करोड़ रुपये लागत की कई विकास परियोजनाओं की शुरुआत करने के अलावा वाराणसी से एक और वंदे भारत एक्सप्रेस को झंडी दिखाकर रवाना करेंगे। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने संसद की सुरक्षा में सेंध पर चिंता जताते हुए इसे गंभीर मामला बताया है। प्रधानमंत्री ने एक हिंदी समाचार पत्र को दिए इंटरव्यू में राजनीतिक दलों से इसका राजनीतिकरण न करने का आग्रह किया क्योंकि ये राष्ट्रीय सुरक्षा का मामला है। श्री मोदी ने कहा कि लोकसभा अध्यक्ष ने जांच के आदेश दिए हैं और साजिश का पर्दाफाश हो जाएगा।
संसद सुरक्षा में सेंध को दुर्भाग्यपूर्ण और दुखद बताते हुए उन्होंने कहा कि जांच एजेंसियां मामले की गहराई से जांच कर रही है। प्रधानमंत्री ने कहा कि संसद में सेंध मामले की गहन जांच की जानी चाहिए ताकि ऐसी घटना दोबारा न हो सके। श्री मोदी ने कहा कि अपराधियों और घटना में शामिल तत्वों के इरादे जानना महत्वपूर्ण है। प्रधानमंत्री ने विपक्षी दलों से संसद में रचनात्मक भूमिका निभाने का अनुरोध किया क्योंकि इस मुद्दे को लेकर संसद के चालू सत्र की कार्यवाही पिछले दो दिनों से स्थगित हुई है। इससे पहले बृहस्पतिवार को हुए बैठक में वरिष्ठ मंत्रियों को संसद की सुरक्षा में सेंध के मामले को गंभीरता से लेने का निर्देश दिया गया था। उन्होंने मुद्दे का राजनीति करने के प्रति आगाह किया था और भविष्य में सुरक्षा सेंध जैसी घटनाओं बचने के लिए सामूहिक एहतियाती उपाय करने का अनुरोध किया था। संसद सुरक्षा में सेंध की घटना बुधवार को उस समय हुई थी जब दो व्यक्ति दर्शक दीर्घा से लोकसभा कक्ष में घुस गए थे और कनस्तरों से पीले रंग के धुएं छोड़े थे। केंद्र शासित प्रदेश जम्मू कश्मीर में पुलिस ने श्रीनगर के बेमीना इलाके में पिछले सप्ताह एक पुलिसकर्मी पर हमले में शामिल तीन हाइब्रिड आतंकवादियों को गिरफ्तार कर लिया है। जम्मू कश्मीर के पुलिस महानिदेशक आर आर स्वाई ने बताया कि 9 दिसंबर को घर लौट रहे कांस्टेबल मोहम्मद हाफिज चक पर इन आतंकवादियों ने हमला किया था। हाइब्रिड आतंकवादी ऐसे स्थानीय युवक होते हैं जिनका पुराना आपराधिक रिकॉर्ड नहीं होता। ये स्थानीय युवक हथियार लेकर आते हैं और हमला करके फरार हो जाते हैं तथा सामान्य जीवन जीने लगते हैं, जिनकी पहचान मुश्किल हो जाती है। पुलिस महानिदेशक ने बताया कि पाकिस्तान में सक्रिय आतंकवादी अर्जुमन उर्फ हमजा बुरहान ने इस हमले की साजिश रची थी और उसने स्थानीय सरगना दानिश अहमद मल्ला से संपर्क बनाकर कांस्टेबल पर हमला करवाया था। श्री स्वाई ने कहा कि मल्ला भी कांस्टेबल के इलाके में रहता था और उसने दो अन्य हाइब्रिड आतंकवादियों को भर्ती कर लिया था। पूछताछ के दौरान इन आतंकवादियों ने उनके निशाने पर रहने वाले व्यक्तियों से सूची के बारे में जानकारी दी। इस सूची में अन्य लोगों के अलावा ज्यादातर पुलिसकर्मी उनके निशाने पर थे। केरल में कोविड संक्रमण बढ़ने की खबर है। राज्य में इस समय एक तेरह सौ चौबीस लोगों में कोविड संक्रमण की पुष्टि हुई है, जो देश में सबसे अधिक है। तिरुवनंतपुरम में एक व्यक्ति में कोविड नाइन्टीन के नए सब वेरिएंट जे एन वन का संक्रमण पाया गया है। राज्य के स्वास्थ्य मंत्री वीना जॉर्ज ने कहा कि घबराने की स्थिति नहीं है और मामला पर लगातार नजर रखी जा रही है। इस बीच केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्रालय ने कहा है कि वो राज्य के स्वास्थ्य विभाग से लगातार संपर्क पर है और सभी उपायों को निगरानी की जा रही है।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी और ओमान के सुल्तान हैथम बिन तारिक ने कल दस महत्वपूर्ण क्षेत्रों में द्विपक्षीय सहयोग बढ़ाने के लिए दृष्टिकोण पत्र स्वीकार किया। दोनों नेताओं की कल नई दिल्ली में वार्ता हुई, जिसमें भारत ओमान सामरिक संबंधों को गति देने और व्यापक आर्थिक भागीदारी समझौते को जल्द से जल्द पूरा करने पर जोर दिया गया। विदेश सचिव विनय क्वात्रा ने बताया है कि श्री मोदी और श्री तारिक ने हमास इजरायल संघर्ष से उत्पन्न स्थिति, आतंकवादी की चुनौतियों और फलस्तीन मुद्दे के द्विराष्ट्रीय समाधान के लिए कोशिश करने पर भी विचार विमर्श किया। दोनों पक्षों ने करीब ढाई हजार करोड़ रुपये के ओमान भारत संयुक्त निवेश कोष के तीसरे हिस्से की भी घोषणा की। इस राशि का उपयोग भारतीय अर्थव्यवस्था के तेजी से बढ़ने वाले क्षेत्रों में निवेश के लिए किया जाएगा। सरकार ने कुवैत के अमीर Sheikh Nawaf Al Ahmad Al Jaber Al Sabah के सम्मान में आज देशभर में एक दिन के राजकीय शोक की घोषणा की है। कुवैत के अमीर का कल निधन हो गया था। विदेश मंत्रालय ने एक बयान में कहा कि सरकार और भारत की जनता अमीर के निधन पर गहरी संवेदना व्यक्त करती है। केंद्रीय मंत्री हरदीप सिंह पुरी सरकार और भारत की जनता की तरफ से श्रद्धांजलि अर्पित करने के लिए प्रधानमंत्री के विशेष दूत के रूप में कुवैत जाएंगे। वे राष्ट्रपति और प्रधानमंत्री की ओर से कुवैत के नए अमीर Sheikh Meshal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah को व्यक्तिगत संवेदना पत्र देंगे। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने सशस्त्र बलों की परंपरा बनाए रखते हुए नवाचार अपनाने की आवश्यकता पर जोर दिया है। आज चंडीगढ़ में वायु सेना अकादमी में आयोजित संयुक्त स्नातक परेड में नई फ्लाइट कैडेटों को संबोधित करते हुए रक्षा मंत्री ने कहा कि परंपराओं का पालन करना जरूरी है, लेकिन साथ ही साथ नवाचार भी होना चाहिए। उन्होंने कैडेटों से परंपराओं और नवाचारों के बीच समन्वय बनाने को कहा ताकि वे सही मायनों में चुनौतियों का मुकाबला कर सकें। वायुसेना प्रमुख air chief marshal V R Chaudhari भी इस अवसर पर उपस्थित थे। इससे पहले रक्षा मंत्री ने प्रशिक्षण पूरा होने पर स्नातक फ्लाइट कैडेटों को राष्ट्रपति कमीशन प्रस्तुत किया। 200 से अधिक फ्लाइट कैडेटों ने इस परेड में हिस्सा लिया। इस अवसर पर वायुसेना के प्रशिक्षक विमानों ने रोमांचक फ्लाइट पास किया। विश्व के सबसे बड़े नौवहन समूह मेडिटेरेनियन शिपिंग कंपनी ने घोषणा की है कि वो अपने जहाजों को लाल सागर से दूर ले जा रहा है, क्योंकि 15 दिसंबर को उसके एक कंटेनर जहाज पर हमला किया गया था। एक बयान में समूह ने कहा है कि हालांकि इस घटना में कोई हताहत नहीं हुआ, लेकिन जहाज को आगे से कुछ क्षति हुई और उसे सेवा से बाहर कर दिया गया है। फ्रांसीसी कंपनी सीएमए सीजीएम ने डैनिश नौवहन कंपनी मेर्स्क और जर्मन परिवहन कंपनी हापाग लॉयड ने भी लाल समुद्र सागर यात्राएं निलंबित करने के एक दिन बाद इसी तरह का कदम उठाया। ये फैसला यमन में ईरान समर्थित हूती विद्रोही के मामले के बाद आया। लाल सागर तेल और ईंधन की आवाजाही के लिए विश्व के सबसे महत्वपूर्ण मार्गों में से एक है, लेकिन हूती विदेशी स्वामित्व वाले जहाजों के खिलाफ ड्रोन और रॉकेट का उपयोग करके अपने हमले बढ़ा रहे हैं।
इसी के साथ ये समाचार बुलेटिन समाप्त हुआ। नमस्कार।